नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेरफ़ इचे दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बहद ही महतंपूर्ण जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों आज का हमारा टोपिक है मखाना खाने के फायदे मखाने देखने में तो गोल मटोल सुखे दिखाई देते हैं परेहकई और शद्य गुनों से भरपूर होते हैं हमारे स्वास्थे को तंदुरूस्त रखने में मदद करते हैं मखानों का प्रियोग हम भोजन में भी कर सकते हैं मखाने में प्रोटीन और कार्बोहाइडरेट भरपूर मातरा में पाए जाते हैं मखानों से तैयार खीर बहुत ही स्वाधिश्ट होता है सबजी और भुजिया में भी मखाने डाले जाते हैं मखाने खाने से शरीर को कई रोगों से छोटकारा मिलता है मखाना हम खाते रहते हैं उपवास में अक्सर खीर के रूप में या फिर नमकीन भूने हुए नमकीन के रूप में हम खाते हैं मखाना कमल का बीज नहीं होता है इसकी एक अलग प्रजाती है यह भी तालाबों में ही पैदा होता है लेकिन इसके पोधे बहुत काटेदार होते हैं इतने कटिले कि उस जलाशे में कोई जानवर भी पानी पीने के लिए नहीं घुस्ता जिसमें मखाने के पोधे होते हैं इसकी खेती बिहार के मिथलांचल में होती है मखाना दो देवताओं का भोजन कहा गया है उपवास में इसका विशेश रूप से उपयोग होता है पूजा एवं होण में भी यह काम आता है इसे औरगेनिक हरबल भी कहते हैं क्योंकि बिना किसी रासाइनिक खाद या किट नाशकों के उपयोग किया जा सकता है अधिकांशत ताकत के लिए दवाएं मखाने से बनाई जाती हैं केवल मखाना दवा के रूप में प्रियोग नहीं किया जा सकता है इसलिए इसे सहयोगी आयरुवेदिक और शधिवी का सकते हैं आप इसके औशधिय गुणों के चलते अमेरिकन हर्बल फूड प्रोड़क्ट एसोसियेशन द्वारा इसे क्लास वन फूड का दर्जा दिया गया है यह जिन अतिसार ल्यूकोरिया शुक्रानों की कमी इत्यादी में उपयोगी है इसमें एंटियोक्सिडेंट होने से यह स्वस संतंत्र मूल जनन तंत्र में लाफदायक है यह बलड प्रेशर एवं कमर तथा घुटनों के दर्द को नियंत्रित करता है इसके बीजों में प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट वसा कैल्शियम एवं फासफुरस के अतिरिक्त कैरोटीन लोहा निकोटीन अमल एवं विटामिन बीवन भी पाया जाता है मखाने में 9.7% आसानी से पचने वाला प्रोटीन 76% कार्बोहाइडरेट 12.8% नमी 0.1% वसा 0.5% खनीजलवन 0.9% फासफुरस एवं प्रती 100 ग्राम 1.4 मिलेग्राम लोहपदार्थ मोजूद होता है अब हम जानते हैं मखाना बनाने की विधिकों मखाने उथले पानी वाले तालाबों और सरवरों में पाये जाते हैं मखाने की खेती के लिए तापमान 20-25 टिग्री सेलसियस तथा सपेकशिक आदरता 50-90% होनी चाहिए मकाने की खेती के लिए तालाब चाहिए होता है जिसमें दो से धाई फिर तक पानी रहे इसकी खेती में किसी भी प्रकार की खाद का इस्तेमाल नहीं किया जाता है खेती के लिए बीजों को पानी की निचली सता पर एक से डेढ़ मीटर की दूरी पर डाला जाता है एक हेक्टेयर तलाब में 80 किलो बीज बोय जाते हैं बुआई के महिने दिसंबर से जनवरी के बीच होते हैं बुआई के बाद पोधों का पानी में ही अंकुरन और विकास होता है इसकी पत्ती के डंठल एवं फलों तक पर छोटे छोटे काटे होते हैं इसके पत्ते बड़े और गोल होते हैं और हरी प्लेटों की तरह पानी पर तैरते रहते हैं अप्रेल के महिने में पोधों में फूल लगना शुरू हो जाता है फूल बाहर नीला और अंदर से जामुनी या लाल और कमल जैसा दिखाई देता है फूल पोधों पर कुछ दिन तक रहते हैं फूल के बाद काटेदार स्पंजी फल लगते हैं जिन में बीज होते हैं यह फल और बीज दोनों ही खाने योग्य होते हैं फल गोल अंडाकार नारंगी रंग के तरह होते हैं और इन में 8 से 20 तक की संख्या में कमल गटे से मिलते जूलते काले रंग के बीज लगते हैं फलों का आकार मटर के दाने के बराबर तथा इनका बाहरी आवरन कठोर होता है जुन जुलाई के महिने में फल 1 से 2 दिन तक पानी की सतह पर तैरते हैं फिर ये पानी की सतह के नीचे डूब जाते हैं नीचे डूबे हुए इसके काटे गल जाते हैं और सितंबर अक्टूबर के महिने में ये वहां से इकठा कर लिये जाते हैं फलों में से बीजों को निकाल लिया जाता है धूप में इन बीजों को सुखाया जाता है सुखे बीजों को लोहे की कड़ाई में सेंका जाता है सेंकने से बीजों के अंदर की नमी भाप में बदल जाती है और जब इन सीके हुए बीजों को कड़ी सता पर रख कर लकड़ी के हंथोड़ों से पीड़ते हैं तो गर्म बीजों का कड़क खोल फट जाता है और बीज फटकर मखाना बन जाता है इन्हें रगड कर साप किया जाता है और पॉलिथिन में पैक कर दिया जाता है अब आईए हम जानते हैं इसके आयूरवेदिक गुनों के बारे में ये पाचन में सुधार करता है मखाना एक एंटी ऑक्सिडेंट से भरपूर होने के कारण सभी आयूरवेदिक के लोगों द्वारा आसानी से पचाया जा सकता है बच्चों से लेकर बुढ़े लोग भी इसे आसानी से पचा लेते हैं इसका पाचन आसान है इसलिए इसे सुपाच्य कह सकते हैं आप इसके अलावाब फूल मखाने में एस्ट्रीजन गुण भी होते हैं जिसे या दस्त से राहरत देता है और भूख में सुधार करने के लिए मदद करता है एंटी एजिंग गुणों से ये भरपूर होता है मखाना उम्र के असर को भी बेअसर करता है यह नट्स एंटी अक्सिडेंट से भरपूर होने के कारण उम्र लोग सिस्टम के रूप में कारे करता है और आपको बहुत लंबे समय तक जवाँ बनाता है मखाना प्रेमेचोर, वाइट हेयर, जुर्नियां और एजिंग के अन्य लख शनों के जोखिम को कम करने में मदद करता है डाइबिटेज रोग्यों के लिए ये फायदे मन्द होता है डाइबिटेज जया पचय विकार है जो उच्चरक्त शरक्रा के स्तर के साथ होता है इस इसके बीज में स्टार्च और प्रोटीन होने के कारण यह डाइबिटेज के लिए बहुत अच्छा होता है किड्नी को ये मजबूत बनाए रखता है मखाने का सेवन किड्नी और दिल की सेहत के लिए फायदे मन्द है फूल मखाने में मीठा बहुत कम होने के कारण यह स्प बलंटियर सेहत मंद रहता है दर्द से चुटकारा दिलाए दर्द से चुटकारा के डर्द मखाना कैल्षियम से भरपूर होता है इसलिए जोडों के दर्द विशेश कर अधराइंटीस के मरीजों के लिए इसका सेवन काफी फायदे मंद होता है साथ ही इसके सेवन से शरीर के किसी भी अंग में हो रहे दर्द जैसे कि कमर दर्द और घुटने में हो रहे दर्द से आसानी से रहत मिलता है निंद ना आने की समस्या से भी ये छुटकारा दिलाता है मखाने के सेवन से तनाव कम होता है और निंद अच्छे आती रात में सोते समय दूद के साथ मखाने का सेवन करने से निंद ना आने की समस्या दूर हो जाती है कमजोरी को भी ये दूर करता है मखाने का नियमित सेवन करने से शरीर की कमजोरी दूर होती है और हमारा शरीर सेहत मंद रहता है मखाने में मौजूद प्रोटीन के कारण यह म प्रेगनेंट महिलाओं और प्रेगनेंसी के बाद कमजोरी में हसूस करने वाली महिलाओं को मखाने का सेवन करना चाहिए मखाना का सेवन करने से शरीर के किसी भी अंग में हो रही दर्ध से रहत मिलता है मखाना को दूद में मिलाकर खाने से दाह यानि की जलन में आराम मिलता है छे मखानों के सिवन से दुरबलता मिटती है तथा शरीर पुष्ट होता है विर्य की कमी मरदाना कमजोरी शुक्र मेह में इसे हलवे के साथ खाना चाहिए आटे घी चीनी के हलवे मखाने में डाल कर खाने से गरभाशे की कमजोरी और प्रदर की समस्या दूर होती है तो सारी बीमारियों से आप छुटकारा पास सकते हैं ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगली कड़ी में हम आप सभी से जुणेंगे कुछ एक और बेहदी महतोपून जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों